हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? सो गाइस, इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि Organic Chemistry को एकदम शुरुआत से कैसे पढ़ना चाहिए, राइट। या अगर हमें थोड़ा बहुत आता भी है, अगर हम कंफ्यूज रहते हैं Organic Chemistry में थोड़ा, तो हमें बेसिकली क्या अप्रोच रखनी चाहिए ताकि हम इसमें अच्छा पढ़ सकें और अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकें। ओके, इससे पहले गाइस मैं आपको बता दूँ कि Organic Chemistry कुछ स्टूडेंट्स को टफ या हार्ड क्यों लगती है बेसिकली एंड एक्चुअली कि ये बिल्कुल भी टफ नहीं है सब्जेक्ट। इस पे एक मैं वीडियो बना चुका हूँ जिसमें मैंने बेसिकली इस प्रॉब्लम को डिस्कस किया है, सॉल्यूशन इसका इस वीडियो में हम देखेंगे। ओके, सो पहले आप उसे जाके देखें अगर आपको कुछ दिक्कत है। ओके, नाउ गाइज, जो Organic Chemistry आपका सब्जेक्ट है वो मेरी नज़र में एकदम Maths की तरह है, राइट। एंड Maths में कैसे, जैसे ट्रिग्नोमेट्री हो गया आपका, या अलजेब्रा हो गया, या जैसे कुछ ज्योमेट्री के टॉपिक्स हो गए, राइट। सो अगर आपको ये एवरेज भी है अगर Maths में, समझ रहे हैं आप, यानी अगर आप ये चीज़ें समझ सकते हैं तो आपको Organic Chemistry को बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आनी चाहिए समझने में। ये मेरा समझ है ना। वो ऐसा क्यों है मैं आपको बताता हूं। देखिए, इन सब्जेक्ट्स में और इस सब्जेक्ट में कितनी सिमिलैरिटी है। जैसे ट्रिग्नोमेट्री या अलजेब्रा या ज्योमेट्री, इसमें पढ़ने से पहले आपको स्टार्टिंग में कुछ थ्योरी पढ़ते हैं, सम कंसेप्ट्स होते हैं, बेसिक कंसेप्ट्स होते हैं, राइट, कि ये एक्चुअली में है क्या ट्रिग्नोमेट्री, या अलजेब्रा में आप क्या देखते हैं, या ज्योमेट्री में कि या ट्रायंगल्स के बारे में पढ़ रहे हैं आप, राइट, या सर्किल की प्रॉपर्टीज पढ़ रहे हैं। तो ऐसे कुछ कंसेप्ट्स होते हैं। सिमिलरली Organic Chemistry में भी आपके कुछ बेसिक कंसेप्ट्स होते हैं जो आपको आने चाहिए, राइट। जैसे आइसोमेरिज्म, आइसोमेरिज्म के अंदर जैसे स्पे-, मोर स्पेसिफिक जैसे ज्योमेट्रिक आइसोमेरिज्म बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, या जैसे जनरल Organic Chemistry, राइट, ये जैसे, या दूसरे कुछ टॉपिक्स, ये ऐसे ही ये जो कंसेप्ट्स हैं कुछ जैसे इसमें कंसेप्ट्स हैं ऐसे ही इसमें कंसेप्ट्स हो जाते हैं। सिमिलरली जैसे Maths में आपकी कुछ थ्योरम्स होती हैं, राइट, थ्योरम्स होती हैं, थ्योरम्स जनरली आप उनके डेरिवेशन समझते हैं एक्चुअली में ऐसा हुआ क्यों, और साथ ही साथ उसको रट भी लेते हैं ताकि अगर क्वेश्चंस में डायरेक्ट यूज करना हो तो आपको डायरेक्ट यूज करना आ सके, राइट, समझ में आ रहा है। सिमिलरली जैसे इसमें थ्योरम्स होती हैं एकदम ऐसे ही आपका ऑर्गेनिक में नेम रिएक्शंस होती हैं, राइट। जैसे थ्योरम्स को आप मैकेनिज्म, आपका इसका डेरिवेशन देखते हैं, ऐसे नेम रिएक्शन में आपको इनका मैकेनिज्म देखना आना चाहिए, समझ में आना चाहिए एक्चुअली में हमने क्यों किया। थ्योरम जैसे आप थोड़ा रट लेते हैं, रटने का मतलब थोड़ा बाय हार्ट कर लेते हैं कि अगर क्वेश्चंस में डायरेक्ट यूज हुआ तो आप कर सकें, हमेशा आप डायरेक्ट डिराइव नहीं करते थ्योरम्स। सिमिलरली नेम रिएक्शंस भी ऐसी ही हैं, मैकेनिज्म समझें क्यों है, क्योंकि थोड़ा बहुत अगर चेंज हुआ तो आप ताकि उसमें क्वेश्चंस को कर सकें। साथ ही साथ नेम रिएक्शंस को आपको डायरेक्ट प्रोडक्ट भी आना, लिखना आना चाहिए ताकि अगर क्वेश्चंस डायरेक्ट आए तो आप इनको कर सकें, मैकेनिज्म हर जगह आपको याद ना करनी पड़े। समझ में आ रहा है गाइस? सिमिलरली जैसे इन मैथ्स में कुछ एक्सेप्शंस होते हैं, राइट, कुछ एक्सेप्शंस होते हैं कि थ्योरम्स और कुछ कंसेप्ट्स के अलावा हमें कुछ एक्सेप्शंस याद रखने पड़ जाते हैं बहुत बार, राइट। सिमिलरली जैसे एक्सेप्शन आपको फॉर एग्जांपल मैं बहुत ही बेसिक लूँ कि डिवीजन है, राइट, कि x प्लस वाई कुछ वैल्यू होती है, लेकिन y should not be equals to zero, ये आपका एक एक्सेप्शन आ जाता है, राइट। सिमिलरली इसमें भी कुछ एक्सेप्शंस आ जाते हैं आपके कि जो नेम रिएक्शन है ये आपके बेसिक कंसेप्ट्स हैं, इनसे थोड़ा अलग होते हैं। तो जैसे आप एक्सेप्शंस को इसमें बेसिकली बाय हार्ट करना पड़ता है, याद रखना रखता रहता है, सिमिलरली आपको इन इधर भी एक्सेप्शंस को याद रखना रहता है। समझ में आया गाइज आपको? अगेन जैसे इसमें मैथ्स में ये थ्योरम, कंसेप्ट्स और एक्सेप्शन करने के अलावा जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है क्वेश्चन सॉल्विंग। जैसे कि क्वेश्चंस के बिना जितने आप क्वेश्चंस करेंगे उतना ही आपको ये टॉपिक्स अच्छे हो जाएँगे एग्जाम के पर्पज से भी, और अगर नहीं करेंगे तो दिक्कत हो जाएगी। सिमिलरली इसमें भी है, अगर आप ऑर्गेनिक में जितने क्वेश्चंस करेंगे, जितने अच्छे क्वेश्चंस करेंगे, तभी आपका ये जो टॉपिक्स हैं ये आपके स्ट्रोंग हो जाएँगे। सो, जितने क्वेश्चंस होंगे ऐसे इसमें क्वेश्चंस होंगे, right guys. So this way कि जो ये आपके टॉपिक्स है और इसमें है सिमिलैरिटी है बहुत। तो आप बेसिकली अगर आप अपने को कहते हैं ना, थोड़ा सा अपने आप को धोखा देना चाहें, मतलब मन को, कि मुझे डर लगता है कि ऑर्गेनिक में, अब ऑर्गेनिक को एक मैथ्स का पार्ट मान के चल लें, राइट। सेम है बेसिकली गाइस, बिल्कुल सेम है ना। इसके बाद हमारी अप्रोच क्या होनी चाहिए बेसिकली आई Organic Chemistry को पढ़ने की। ना गाइस, जो गलती स्टूडेंट्स ज़्यादातर करते हैं, ये इस पॉइंट को मैं उस वीडियो में भी डिस्कस कर चुका हूँ जिसके बारे में मैंने बताया था। बेसिकली गाइज, जैसे आप अरिथमेटिक पढ़ते हैं या मैथ्स पढ़ते हैं या कोई और फिजिकल केमिस्ट्री पढ़ते हैं, वो आप वर्टिकल्स में पढ़ते हैं, राइट। वर्टिकल्स में कैसे, जैसे इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री आपने पढ़ लिया, राइट। सॉलिड स्टेट पढ़ लिया आपने, केमिकल काइनेटिक्स पढ़ लिया आपने, या दूसरे जैसे टॉपिक्स पढ़ लिए, गैसेस स्टेट पढ़ ली। तो अब क्या होगा, आप वर्टिकल में कैसे जाते हैं, ऐसे कि आपने इलेक्ट्रो जो केमिस्ट्री पढ़ा वो बिल्कुल बेसिक से लेके पूरा अच्छा कर लिया जैसे भी है, उसका अच्छा इन टॉपिक्स पे कुछ फर्क ज़्यादा नहीं पड़ता। यानी अगर आप अच्छे, बिल्कुल अच्छे क्वेश्चंस बिल्कुल बेसिक लेवल से ऊपर अच्छे लेवल तक आना चाहें तो सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में आप आ सकते हैं और इस टॉपिक को बहुत अच्छा कर सकते हैं। अगेन जब ये अच्छा कर लें फिर आप सॉलिड स्टेट को बिल्कुल स्क्रैच से बिल्कुल अच्छे लेवल तक कर सकते हैं और आप पे कोई दिक्कत नहीं होगी अनटिल अनलेस कुछ एक दो क्वेश्चंस आ जाते हैं जिसमें दो तीन टॉपिक मिल रहे होते हैं, लेकिन 90% 95% क्वेश्चंस आप इन इस वर्टिकल अप्रोच से कर सकते हैं। लेकिन गाइज Organic Chemistry में ये वर्टिकल अप्रोच बिल्कुल भी नहीं चलती। इसके बजाय आपको इसमें एक हॉरिजॉन्टल अप्रोच होगी। हॉरिजॉन्टल कैसे? ऐसे, मतलब आप कुछ टॉपिक्स पढ़ेंगे बेसिक्स, उसके बाद जब आपको एक लेवल पे उस टॉपिक पे आ जाए तो दूसरे टॉपिक स्टार्ट करते रहें, लेकिन साथ ही साथ ये लेवल भी आप इसका बढ़ाते जा रहे हैं, साथ ही साथ इसका लेवल बढ़ाते जा रहे हैं। जब ये थोड़ा हो जाएगा तो आप तीसरा टॉपिक पकड़ते हैं जिसके साथ साथ ये भी पढ़ते जा रहे हैं, ये भी पढ़ते जा रहे हैं, ये भी पढ़ते जा रहे हैं, और साथ ही साथ जब एंड में आप ऊपर पहुंचेंगे तो आप देखेंगे आपकी पूरी ऑर्गेनिक अच्छी हो गई है, राइट। 80 टू 90% आप कवर कर चुके हैं। नाउ मैं आपको एक स्कीम बताता हूँ। बेसिकली हॉरिजॉन्टल अप्रोच अगर आप देखना चाहें तो आपको कैसे करनी चाहिए, ये मेरा टेक है कंप्लीट, आपको हो सकता है कुछ स्टूडेंट्स या टीचर्स दूसरे बताएँ। ओके, सो सबसे पहले गाइज आपको जो स्टार्ट करना चाहिए, सबसे पहले IUPAC nomenclature, right, IUPAC nomenclature पढ़ना चाहिए और साथ ही साथ आइसोमेरिज्म पढ़ें, राइट। जब IUPAC नोमेनक्लेचर और आइसोमेरिज्म पढ़ते हैं आप, साथ ही साथ जैसे इस मोर स्पेसिफिकली इसमें ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म, जब आप ये पढ़ेंगे इससे फ़ायदा क्या होगा कि आप जो Organic Chemistry के स्ट्रक्चर्स हैं, राइट, कि एल्केन, एल्कीन, एल्काइन या आपके हैलाइड्स हो गए या आपके कार्बोक्सिलिक एसिड्स हो गए, उन ग्रुप्स से थोड़ी आपकी फैमिलियरिटी हो जाती है। ओके, सिमिलरली आइसोमेरिज्म, उनकी जो कनेक्टिविटी है उन ग्रुप्स की, ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म की और आइसोमेरिज्म में दूसरे टॉपिक्स में, तो आपको उन कनेक्टिविटी के बारे में पता लग जाता है, यानी एक्चुअली में वो ग्रुप है क्या और उसमें कनेक्टिविटी कैसी हो रही है, तो ये आपको ये दोनों आइडिया हो जाएगा। जब आप इस पे कुछ लेवल पे आ जाएं तब आप स्टार्ट करें पढ़ना गाइज जीओसी, यानी जनरल ऑर्गेनिक chemistry, right. Mind you कि आप ये लेवल पढ़ चुके हैं, इसको बेसिक से स्टार्ट कर रहे हैं, लेकिन जैसे जैसे आप ज्योमेट्रिकल ये जीओसी पढ़ रहे हैं, साथ ही साथ आप ये आईयूपीएसी और आइसोमेरिज्म के क्वेश्चंस भी करते जा रहे हैं, राइट। नाउ जीओसी में बहुत सारे टॉपिक्स होते हैं, आप बिल्कुल ऑर्डर में पढ़ें कि जैसे सबसे पहले आप कंजुगेशन पढ़ें, राइट, देन साइक्लिक कंजुगेशन, उसके बाद एम इफेक्ट पढ़ें, मेसोमेरिक इफेक्ट जिसे बोलते हैं, राइट, रेजोनेंस के बारे में पढ़ें, how to do resonance structures, then inductive effect पढ़ें, आई इफेक्ट, देन उसके बाद आप एसिड बेस जो प्रॉपर्टीज होती हैं ग्रुप्स की वो देखें कैसे देखी जाती है। उसके बाद आप एरोमेटिसिटी उठाएँ, राइट, एरोमेटिसिटी के बाद आप टोटोमेरिज्म पर देखें। हालाँकि टोटोमेरिज्म गाइज आइसोमेरिज्म का पार्ट है, लेकिन अगर आप इसको जीओसी में पढ़ेंगे तो आपको बहुत फायदा होगा। उसके बाद गाइज कुछ इंटरमीडिएट्स हो जाते हैं जैसे carbocation, carbanion, free radicals, ये पढ़ें, राइट। जब आप ये पढ़ लेंगे गाइज इतना, राइट, उसके बाद आप क्या करेंगे, अगला टॉपिक आपका स्टार्ट होगा name reactions, sorry name reaction के बाद रिएक्शन मैकेनिज्म। रिएक्शन मैकेनिज्म मतलब जब आप आईयूपीएसी ये तो पढ़ रहे हैं, साथ साथ ये भी पढ़ लिया, जब आप एक लेवल आपका थोड़ा हो गया, इसके साथ साथ अब रिएक्शन मैकेनिज्म को भी उठा लें। माइंड यू कि साथ साथ आप ये भी थोड़े बहुत इनकी प्रैक्टिस करते रहते हैं क्वेश्चंस की, ओके। अब रिएक्शन मैकेनिज्म में क्या होगा, जैसे एडिशन रिएक्शन पढ़ेंगे आप, या सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस होती हैं, एलिमिनेशन रिएक्शन होती है, इनके बेसिक से स्टार्ट करें, इनके कुछ आसान आसान क्वेश्चन सोल्व करने की कोशिश करें, इनके बारे में बेसिक्स जानें कि एक्चुअली में है क्या, ओके। तो जब आप इनको देख लेंगे, राइट, तो आप यहाँ तक जब पहुँचेंगे आपको ऐसा लगेगा कि ऑर्गेनिक मेरी काफ़ी अच्छी होती जा रही है, ओके। और आप बिल्कुल अप्रोच गाइज, हो सकता है आपको समय लगे क्योंकि Organic Chemistry कभी भी एक या दो महीने या तीन महीने में आप कभी भी नहीं कर सकते, it's a continuous process, okay. So आप जब पढ़ना स्टार्ट करें तो आपको एटलीस्ट सिक्स मंथ्स, फाइव मंथ्स, सिक्स मंथ्स, मतलब, और ये भी डिपेंड करता है आपकी अप्रोच के ऊपर कि आप कितना घंटा दे रहे हैं, राइट। सो उसके हिसाब से देखें, जब आप ये रिएक्शन मैकेनिज्म में थोड़ा एक लेवल पढ़ लेंगे, साथ साथ अब इनके क्वेश्चंस भी करते जा रहे हैं, राइट, इसके बाद आप स्टार्ट करें जो डिफरेंट डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप्स हैं उनकी प्रॉपर्टीज, राइट। सबसे पहले फिजिकल प्रॉपर्टीज देंगे। फिजिकल प्रॉपर्टीज अगर आपको थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा है तो धीरे धीरे पढ़ सकते हैं कि भाई गैसीय स्टेट, इनकी जो फिजिकल स्टेट्स है कैसी हैं, ये होती है। Organic Chemistry में इतना इंपॉर्टेंट नहीं है इनकी प्रॉपर्टीज, लेकिन फिर भी गाइज क्वेश्चंस आ सकते हैं तो हमें पता होना चाहिए। तो क्योंकि अगर आप ये टॉपिक अगर आप स्टार्टिंग से ही पढ़ लेंगे तो आपको बहुत आसानी होगी, राइट।
इसमें ऑर्डर आपका ये रह सकता है और ये भी सब पे डिपेंड करता है, जैसे आप रिएक्शन मैकेनिज्म पढ़ लेंगे ना गाइस, तो आपको ऑर्डर इसमें खुद ही समझ में आ जाएगा कि मैं कौन सा टॉपिक पढ़ूँ पहले। रिएक्शन मैकेनिज्म तक कर, तक कर, जब आप रिएक्शन मैकेनिज्म पढ़ेंगे तो आपको बहुत सारी प्रॉपर्टीज इन फंक्शंस ग्रुप्स की खुद से हो जाएगी। ओके, साथ ही साथ आप वैसे भी स्टार्ट कर सकते हैं, सबसे बेसिक ही एल्केन पढ़ लें, फिर एल्कीन में पढ़ें, एल्काइंस देखें, राइट। एल्केन में बहुत कम रिएक्शंस हैं, एल्कीन एंड एल्काइन उसमें थोड़ा थोड़ा है। उसके बाद आप हेलो एल्केन्स या हेलाइड्स पढ़ सकते हैं। ओके, साथ ही साथ फिर carbonyl come groups, carboxylic acids and esters और दूसरे दूसरे ग्रुप्स, राइट। नाउ गाइज आपको एक मैं बात बता दूं, जैसे जैसे ये चीज़ें आप पढ़ते रहेंगे इसमें जितने भी थोड़े थोड़े एक्सेप्शंस हैं, राइट, ये आप पढ़ते रहेंगे साथ साथ, तो आपको एक साथ करने की बजाय धीरे धीरे आप करते रहेंगे सारी। नाउ इन फंक्शनल ग्रुप्स में इनमें क्या क्या पढ़ेंगे आप, जैसे इनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज हो गई, राइट, इसमें इनकी कुछ नेम रिएक्शंस हो जाती हैं, इनकी कुछ केमिकल प्रॉपर्टीज हो जाएंगी। नेम रिएक्शंस के साथ साथ आप इसमें कुछ एक्सेप्शंस पढ़ लेते हैं, राइट। एक्सेप्शन पर, और जब आप इनको पढ़ेंगे हेलो एल्केन्स को धीरे धीरे, तो आप ये पाएंगे कि साथ साथ आप कुछ रिएजेंट्स होते हैं जो एंड में कि रिएजेंट्स आपके बहुत सारे खुद से ही हो गए। बहुत सारे रिएजेंट्स आपने रिएक्शन मैकेनिज्म में पढ़ लिए, बहुत सारे रिएक्शन रिएजेंट्स आपने फंक्शनल ग्रुप्स में देख लिए, जिसमें साथ साथ आप नेम रिएक्शन में पढ़ते जा रहे हैं। ओके, सो रिएजेंट्स में कुछ एंड में आपके टू और फोर रिएजेंट्स बचते हैं, राइट, और वो आप अलग से देख सकते हैं। तो समझ में आया आपको गाइस कि आपको ऐसे वर्टिकल अप्रोच रखनी है, हॉरिजॉन्टल अप्रोच रखनी है कि ये जब से जैसे आप ऊपर बढ़ रहे हैं क्वेश्चंस आपको इनके करते रहने चाहिए। भले ही आप पांच क्वेश्चन करें, फोर क्वेश्चन करें, थ्री क्वेश्चंस करें, लेकिन आप इनको क्वेश्चंस करते रहें, राइट गाइस। सो इससे बहुत फायदा रहता है। ओके नाउ गाइज जब आप ये अप्रोच पूरी कर लेंगे तो आपको ये फ़ायदा ये होगा गाइज, जैसे डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस होते हैं कि inter conversion of different function groups या इस टाइप के जिसमें दो चार चैप्टर्स आपको मर्ज करके पढ़ाए जाते हैं कि जैसे आई ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म को आपका किसी नेम रिएक्शन के साथ मर्ज कर देंगे, तो आपको इस तरह अगर अप्रोच से करेंगे आपको कभी भी दिक्कत नहीं आएगी, right guys. So I hope आपको ये अब तक समझ में आ रहा होगा। नाउ अब मैं आगे बढ़ता हूँ रिसोर्सेज के लिए कि आपके रिसोर्सेज क्या हैं, आपको किस तरह से अपने रिसोर्सेज को यूज़ करना चाहिए। देखिए गाइज, जब भी आप ना ही सिर्फ Organic Chemistry, जब भी आप कोई टॉपिक पढ़ते हैं तो आपके पास तीन चीज़ों में डिवाइड कर सकते हैं। सबसे पहला होता है आपका सिलेबस, सिलेबस आपका हैंडी होना चाहिए। हैंडी का मतलब कि आपके पास हमेशा होना चाहिए। आप पढ़ क्या रहे हैं, किस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, उसको बारे में आपको पता होना चाहिए। अनटिल अनलेस आप सिर्फ इंटरेस्ट के लिए पढ़ रहे हैं। दूसरा जो मेन पार्ट होता है आपका, वो होता है आपका टीचर, या दूसरे शब्द में बोले एजुकेटर, मेंटर, कुछ भी बोल सकते हैं, कुल मिला के जो आपको पढ़ाता है। या दूसरे शब्द में बोलूँ आपका कोई कोचिंग सेंटर, अगर आप कोचिंग में कर रहे हैं, राइट, या, या कोई भी, मतलब आप वीडियोस भी अगर देख रहे हैं खुद से। फिर तीसरा पार्ट आ जाता है आपका बुक्स या मटेरियल, कि जिसको आप रेफर करते हैं, राइट, क्वेश्चंस के लिए, उसके लिए। नो गाइज, सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, सिलेबस इसलिए इंपॉर्टेंट है गाइज क्योंकि देखिए गाइज, सबसे पहले आपको बता दूँ आप किस लेवल का पढ़ रहे हैं वो बहुत ज़रूरी है। अगर आप 11th या 12th board exam के लिए पढ़ रहे हैं सिर्फ, तो आपको बहुत कम सिलेबस है। आप IIT-JEE या NEET के लेवल का पढ़ रहे हैं तो उसमें डिफरेंट मैकेनिज्म हो जाती है। इसमें आपको बताऊं तो नेम रिएक्शन सिर्फ थर्टी थर्टी फाइव नेम रिएक्शंस है, लेकिन जब आप ग्रेजुएशन में आ जाते हैं काउंटलेस नेम रिएक्शंस है, तो और ये पढ़ी भी नहीं जाती सब पे। तो जब आप IIT-JEE NEET का पढ़ रहे हैं तो थर्टी थर्टी फाइव नेम रिएक्शंस पढ़ें सिर्फ। अगर आपको बाई चांस कोई क्वेश्चन मिल भी गया ऐसा तो गाइज वो कोई भी नहीं करेगा। तो आपको सिलेबस हैंडी रखना चाहिए आपका। ये जो थर्टी थर्टी फाइव नेम रिएक्शंस है आपको इसको पढ़ें, राइट। मतलब एग्जाम्पल दिया था मैंने, सिलेबस को हमेशा देखें, जो भी रेलेवेंट टॉपिक्स हैं उन्हीं को देखें, राइट। जैसे कुछ टॉपिक्स होते हैं गाइज, जैसे NEET है, NEET में कुछ टॉपिक्स ऐसे हैं जो आईआईटी में नहीं है, तो आप, आप अपनी अप्रोच बना के रखें क्या पढ़ना है, ओके। नो अलग आता है टीचर, कोचिंग या वीडियोस। देखिए सबसे पहले आप, आपके पास एक अच्छा टीचर होना चाहिए। Good teacher is must for organic chemistry. अगर आपके पास अच्छा टीचर नहीं है, फॉर एग्जांपल आपकी कोचिंग में या किस्मत खराब है आपके स्कूल में, तो आप ऑनलाइन देखिए वीडियोस देख सकते हैं, बहुत बहुत अच्छे अच्छे टीचर्स हैं ऑर्गेनिक के। मेरी वीडियोस अगर देख सकते हैं, अगर आपको समझ में आ रही होंगी उसमें, मैं मतलब जस्ट आपको एग्जाम्पल बता रहा हूँ। तो ये सबसे ज़रूरी है। उसके बाद आप जब भी क्लास में हैं सपोज, तो आप बिल्कुल अटेंटिव रहें, राइट। ये नहीं होना चाहिए कि स्टूडेंट्स के साथ जो है बीच में हंसी मजाक कर रहे जाए। जो पढ़ा रहा है टीचर उसे देखें, लिखें, उसमें एक्सेप्शन बता रहा है वो भी आप बिल्कुल प्रॉपर तरीके से लिखें, क्योंकि इससे क्या, और इसी के साथ साथ कि कभी भी क्लास मिस ना करें, क्योंकि गाइज Organic Chemistry जैसे मैंने आपको बताया था हॉरिजॉन्टल अप्रोच है, तो अगर आपका एक टॉपिक छूट गया ना तो आगे हो सकता है आपको एक दो क्वेश्चन में दिक्कत आ जाए, तो इसलिए आप क्लास मिस ना करें। अगर इनकेस क्लास भाई बीमारी से मिस भी कर दी तो आप ये कोशिश करें उसे थोड़ा समझने की कोशिश करें खुद से, या कोई वीडियो देख ली उसके रिगार्डिंग। ओके, तो क्लास मिस ना करें। ओके, साथ ही साथ अगर कोई डाउट्स आ रहे हैं आपके, वो बिल्कुल फर्स्ट हैंड आप टीचर से क्लियर कर सकते हैं डाउट। अगर आपका टीचर वो शायद डाउट क्लियर नहीं कर पाए तो आप वीडियोस देख सकते हैं, ऑनलाइन देख सकते हैं। ओके, अगर आपको अच्छा लग रहा है तो मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपकी, मैं एक प्रॉपर वीडियो बना सकता हूँ। ओके, तो ये बहुत ज़रूरी है। नाउ इसके साथ साथ बुक्स या मटेरियल क्या होगा guys, to be honest organic chemistry की जब प्रिपरेशन में होती मैं करता था या करता हूँ या पढ़ता हूँ, तो मैं कभी भी ऑनेस्टली बताऊँ ना आपको, मैंने कभी बुक्स रेफर नहीं करी। ओके, बुक्स इसलिए रेफर नहीं करी गाइस क्योंकि देखिए ये ज़्यादातर जो बुक्स हैं ये फॉरेन राइटर्स ने लिखी हुई हैं और ये पूरा ग्रंथ होते हैं। और जब मैं स्टार्ट कर रहा हूँ ऑर्गेनिक, जब मैं 11th के बाद 12th के बाद या किसी एग्जाम की तैयारी करी है, राइट, मतलब मेरे पे बिफोर हैंड कोई मेरे पे एग्जाम, अ, एक्सपीरियंस नहीं है, तो मैं ये कंफ्यूज हो जाऊंगा ऑनेस्टली स्पीकिंग। तो मैं कभी भी बुक्स रेफर नहीं करता। क्यों? क्योंकि मैंने आपको पहले बताया है कि आपको सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ें, लेकिन जब आप इतने थाउजेंड थाउजेंड पेजेस की बुक होगी आपकी तो पहले ही आप कंफ्यूज हो जाएंगे, फिर आप सिलेबस कहाँ ढूंढेंगे, सिलेबस क्या टॉपिक्स करेंगे। अगर आप कर सकते हैं तो वेल एंड गुड कि सिलेबस के हिसाब से पढ़े, लेकिन तो लेकिन मेरी अप्रोच ये थी कि मैं बुक्स कभी नहीं देखता था। इसके अलावा मैं बेसिकली टीचर्स पे अपने बहुत डिपेंड रहता था। टीचर्स के जो नोट्स थे, राइट, वे मैंने बहुत पढ़े। इनफैक्ट आपको बताऊं ना, एक नोट को, एक पन्ने को मैं पंद्रह पंद्रह बीस बीस बार पढ़ चुका था, या इससे हो सकता है ज़्यादा भी बार पढ़ चुका हूँ। तो आप वही नोट्स अगर बार बार पढ़ेंगे ना गाइज और क्वेश्चंस सोल्व करेंगे तो आपको बहुत फ़ायदा हो जाएगा। अब और वैसे भी गाइज आज के ज़माने में जब आपके पास ऑनलाइन है, मतलब सब चीज़ अवेलेबल, जैसे अगर आपको कोई टॉपिक समझ नहीं आया सपोज मटेरियल सिलेबस में या खुद से भी पढ़ रहे हैं टीचर से या वीडियोस, आप ऑनलाइन वीडियोस देख सकते हैं। वीडियोस कोई अवेलेबल नहीं है सपोज, तो ऑनलाइन मटेरियल्स होते हैं वो देख सकते हैं। और इनफैक्ट अगर कुछ भी अवेलेबल नहीं है ऑनलाइन भी, तो आप उसको लीव कर दें टॉपिक को, उस पर आप कंफ्यूज मत हो। और या अगर आपको मन कर रहा है फिर भी कि नहीं छोड़ सकता, तो आप सिंपल ये करें, आप मुझे बता सकते हैं या किसी और टीचर को ऑनलाइन जो वीडियोस बनाते हैं वे आपके बना सकते हैं वीडियोस, अगर, अगर आती मतलब हमें कर पाए तो।
ओके, साथ ही साथ इसके अलावा जो मटेरियल में क्या है, देखिए मटेरियल में गाइज अगर आप कोचिंग कर रहे हैं तो कोचिंग मटेरियल तो मस्ट है, राइट, उसे सोल्व करें साथ साथ सब, प्लस एनसीईआरटी। अब गाइज बहुत स्टूडेंट्स एनसीईआरटी में कहते हैं यार एनसीईआरटी में कुछ नहीं आता, मैं भी यही सोचता था, लेकिन मैं आपको बता दूं गाइज एनसीईआरटी जब आप ये हॉरिजॉन्टल अप्रोच से आप पढ़ते जा रहे होंगे ना, एनसीईआरटी में क्या करें, आप एक टॉपिक पढ़ लिया तो एनसीईआरटी को एक बार रेफर कर लें कि कुछ पॉइंट टॉपिक ऐसा तो नहीं है कि जो इसमें मिस हो गया, क्योंकि एनसीईआरटी गाइज बेसिकली आपका सिलेबस से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ये मान के चले आप। तो एनसीईआरटी बहुत ज़रूरी है। इसमें जो एंड में क्वेश्चंस हैं वो तो आपको एक एक सोल्व करना है। कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो टू और थ्री टॉपिक्स को मिलके यूज़ किए गए हैं, वो जैसे जैसे आप लेट प्रिपरेशन में अप्रोच में ऊपर बढ़ेंगे, राइट, तो आपको वे क्वेश्चन भी सोल्व करता आना चाहिए। सो बेसिकली आपने क्या देखा, राइट, कि अच्छा इससे पहले मैं आपको बता दूं कि एनसीईआरटी के अलावा कुछ एक दो अगर प्रैक्टिस बुक्स लेना चाहें तो आप वे जैसे एम एस चौहान हो गई या कुछ दूसरी भी हो गई, मतलब किसी स्टूडेंट्स कुछ टीचर्स को एम एस चौहान अच्छी नहीं लगती, तो आप बेसिकली क्या करें, आप वो बुक रेफर करें जो कि सोल्ड हो, यानी क्वेश्चंस जो भी हैं वे सोल्ड होने चाहिए सारे। अनसोल्ड जो क्वेश्चंस हैं कभी मत लें, क्योंकि आपको पता ही नहीं लगेगा कि आपने सही अप्रोच से क्वेश्चन किया, गलत अप्रोच से किया, क्या किया। Okay guys, so I hope आपको ये चीज़ें समझ में आ रही होंगी। लास्टली मैं आपको ये बता दूं कि Organic Chemistry प्रिपरेशन एक लंबा प्रोसेस है, लंबा मतलब दूसरे सब्जेक्ट से कंपैरिजन में। सब्जेक्ट्स जो कंटेंट है, मतलब इसमें जो सिलेबस है बहुत ही कम है, इतना नहीं है, बस ये कि मिला जुला है, आपको इसलिए पढ़ना है। दूसरा, never get demotivated, do not get demotivated, कभी भी डीमोटिवेट ना हो। कभी भी अगर आपको कोई टॉपिक के बाद क्वेश्चंस कर रहे हैं, क्वेश्चन सोल्व नहीं हुआ, तो आप बिल्कुल डीमोटिवेट ना हो। अगर आप डीमोटिवेट हो गए तो आप समझे कि कहीं आप गलत अप्रोच यूज़ कर रहे हैं। सही बता रहा हूँ गाइज, नाइन हंड्रेड परसेंट कोई भी क्वेश्चन सोल्व नहीं कर सकते, क्योंकि बहुत सारे एक्सेप्शन हो जाते हैं कभी-कभी। देखिए Chemistry है, आप सिर्फ इलेवन ट्वेल्थ के लेवल का पढ़ रहे हैं या IIT-JEE लेवल में जो भी पढ़ रहे हैं, अगर कोई ग्रेजुएशन में भी पढ़ रहे हैं, देखिए बहुत ऊंचे ऊंचे लेवल तक की और Chemistry चली गई है। तो कोई टॉपिक अगर आपको ऐसा डायरेक्ट दे दिया कोई ऐसा, और आपको सिर्फ एक्सेप्शन की तरह याद रखना था कि एनसीईआरटी में वो एक लाइन लिखी थी और उस पर आप एक डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया, तो आप कंफ्यूज मत हो कि यार ये हुआ कैसे। देखिए हुआ, आप जब हायर क्लासेस में जाएंगे हर किसी के आपको रीजन समझ में आ जाएंगे। कुछ रीजंस देखिए, कुछ कंसेप्ट्स ऐसे होते हैं जो उन कंसेप्ट्स को यूज़ कर रहे होते हैं जो कि आपने अब तक नहीं पढ़े, तो अगर वो पढ़ने की कोशिश करेंगे तो आपको कभी समझ नहीं आएगा। Okay, so I hope guys आपको समझ में आ रहा होगा। अच्छा लास्ट में आपको एक मैं और बता दूं जो एक्सेप्शंस होते हैं जैसे जैसे पढ़ेंगे तो आप या तो एक सेपरेट कॉपी बना लें एक्सेप्शंस की कि भाई जीओसी में ये एक्सेप्शंस हैं, आइसोमेरिज्म में ये एक्सेप्शंस हैं, नेम रिएक्शंस में ये एक्सेप्शन, एल्केन में ये एक्सेप्शन है। या साथ ही क्या करें कि जो आपके नोट्स हैं, नोट्स में आप क्या करें, एक सेपरेट लाइन खींचे नोट्स में और वहां पे लिख लें, या साइड बाय साइड लिख लें, जैसे भी है, राइट। सो ये अप्रोच गाइज आपको बहुत हेल्प करेगी, right guys. So I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, ये कुछ हेल्प करेगी आपको, right guys. So thank you for watching, like share and subscribe, bye.